दवाई से नहीं।
ये चीज़ मुझे बिल्कुल क्लियर हो गई थी कि ये दवाई से ठीक नहीं होगी, क्योंकि जितना मुझे लेना था ले चुका था।
जी।
अब भारत में तो AIIMS ही है ना सबसे बड़ा सर, इससे आ, इससे ज़्यादा तो फिर है ना कोई संस्था है ही नहीं।
जी। हाँ, AIIMS के बाद कोई संस्था नहीं है, है ही नहीं।
और बाकी जितने भी हैं वो बता सकते हैं आपको रास्ता, लेकिन ठीक तो नहीं हो सकता इतना जल्दी।
अच्छा, फिर आपने रेगुलर dhyan किया, फिर कितने समय में ये पूरी समस्या समाप्त हुई आपकी लगभग?
हाँ, फिर मैंने दो, उसके बाद में मतलब मेरा महीने डेढ़ महीने में फिर पूरा क्लियर हो गया था वो, क्योंकि मैंने ट्रीटमेंट बंद कर दिया था, क्योंकि मैं गोलियों से इतना परेशान हो गया था, मेरी चमड़ी है ना और मेरा शरीर काला पड़ गया था। और जो हिस्सा था ना जहाँ मैंने दवाइयाँ लगाई थी, आप ऐसे मान लो कि है ना राख होती है ना, मतलब जो एकदम काली नहीं होती लेकिन वो स्लेटी कलर की होती है, वो मेरी चमड़ी हो गई थी जहाँ जहाँ मैंने दवाई लगाई थी।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। जी। ओह! पूरे चेहरे पे बड़े-बड़े घाव जो है वो हो रखे थे, हाथ पे तो भयंकर था और ऐसा देख के लग रहा था इसमें से खून निकल रहा है, और ये लगातार रोए जा रहे थे उस समय। जो मुझे इनकी आज भी धुंधली यादें हैं, ये दो हज़ार और
अ, अठारह की बात है शायद।
सत्रह अठारह के आसपास की बात है, तो आज पाँच साल हो गए।
हम्म।
तो मुझे जितनी याददाश्त है, तो इनकी आंखों से अविरल आंसू बह रहे थे और इन्होंने अपनी प्रॉब्लम का बताया कि सर ऐसे ऐसे मेरी प्रॉब्लम हो गई और मैं इतना डॉक्टरों से इलाज ले चुका हूँ, आयुर्वेद का बताया इन्होंने, मैं आयुर्वेद से इलाज ले चुका हूँ, काढ़े पी चुका हूँ, नीम नीम जो कुछ होता था मैंने सब कर चुका हूँ।
<laughs> हाँ।
और फिर मुझे इनके शब्द याद हैं आज भी, उन्होंने कहा था या तो गुरुदेव मेरे इसको ठीक करते हैं, नहीं तो फिर मैं आत्महत्या कर लूँगा।
हाँ बिल्कुल, ये सच बात है।
ठीक है, मैं ये ज़िंदगी जीना नहीं चाहता।
मैंने यही मेरे रखते हुए थे उस टाइम, क्योंकि इतना परेशान हो गया था मैं।
जी
मैं उसी टाइम आया आठ बजे के आसपास, चुपचाप मुंह बांधे हुए, कि क्योंकि मेरे हाथ इतने गल चुके थे उस टाइम खुजली में कि मैं अपनी ही आइडेंटिटी छुपा रहा था लोग, क्योंकि जानते थे, क्योंकि क्लास वही क्लास थी मेरी।
जी
तो मैं आया था शाम को, इनसे बात की सर से, मैं उस टाइम तो रोने लग गया था। मैं कि जीवन है ना मुझे चाहिए, लेकिन ये खुजली वाला जीवन नहीं चाहिए। और ना अब मैं इतना परेशान हो गया हूँ क्योंकि खून वैसे ही निकल रहा है, कम से कम या तो मौत आ जाए या खुजली ठीक हो जाए।
बिल्कुल,
क्योंकि आदमी क्या करे जब सब कुछ है ना हाथ से निकल जाता है ना। पहले तो है ना मतलब अंदर कपड़ों के अंदर थे तो दिखे नहीं किसी को, बस परेशान मैं था।
जो है हम जो हैं। जी
और उसके बाद हाथों पे आ गए, और हाथों पे इतने बुरी तरीके से आए, मैं खुद बताता हूँ, मेरे पास पड़ी है वो फोटोएं, तो मैं उनको देखता हूँ ना तो मुझे ये स्थिति होती है, मतलब खुद अपने आप ऐसे घिन सी आती है खुद को, दूसरे को तो दूर की बात है, खुद को आती है।
जी
और मैं इतना कॉन्फिडेंस गिर गया था मेरा कि अब मैं करूँ तो करूँ क्या, क्योंकि ट्रीटमेंट ले अपने पास सीधी सी बात है, ट्रीटमेंट के अलावा कोई इलाज नहीं है, है ना।
जी
अपन डॉक्टर के पास भाग सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, या फिर कोई मेडिकल है उसको मेडिकल पे कोई बंदा रह रहा है अपने जानकार का, उससे पूछ सकते हैं भाई कि यार ये हो रहा है, बार बार हो रहा है, बस इससे ज़्यादा अपनी अप्रोच नहीं होती, क्योंकि अपन सामान्य परिवार से आते हैं तो इतना बड़ा आगे जा भी नहीं सकते।
जी
तो मैंने लास्ट के अंदर फिर मैं परेशान, इतना परेशान हो गया कि कपड़े मेरे, उनसे खून निकलता था तो मेरे कपड़े चिप जाते थे बॉडी के।
ओहो हो।
और मतलब खोलते वक्त तो इतनी बुरी हालत होती थी, क्योंकि अब स-, आप समझ सकते हो मैं पूरा, हाँ
अगर कपड़ा चिपक रखा है घाव के, उसको उतारोगे तो चमड़ी उतर जाएगी उसके साथ में।
हाँ। और फिर हमसे ध्यान करवाया गया, तो मैं पहली बार ना इतनी शांति दिमाग के अंदर और शरीर में, मतलब चंचलाहट बिल्कुल ख़त्म हो गई। वो पंद्रह मिनट मेरे जीवन के अंदर मतलब ऐसा आया दौर कि मतलब मैं किस चीज़ के पीछे भाग रहा हूँ और क्या हो क्या रहा है।
गुरुदेव कई बार कहते थे कि जागृत अवस्था में यहाँ इसलिए ध्यान करवाता हूं मैं क्योंकि आत्मा यहाँ विराजमान है।
हम्म। विराजमान।
फिर गुरुदेव फरमाते थे कि दुख सारे इस शरीर को है, आत्मा तो आनंद में है, आत्मा को कोई दुख नहीं है, जितने दुख है वो सारे पीड़ा जो है वो इस देह को है।
हम्म। आनंद में। हाँ। हम्म।
और यदि ध्यान की अवस्था में आप पाँच सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए भी यदि उस आत्मा के संपर्क में आ जाते हैं या ध्यान करते हैं, तो वो आनंद में है, तो आप भी आनंद में हो जाएंगे।
हम्म।
और वो जो समस्या, जो दुख, पीड़ा, तकलीफ, रोग चल रहा है, उससे कट जाएंगे कुछ देर के लिए, और जैसे ही कट जाएंगे वो फिर घंटों के लिए, कई दिनों के लिए उससे आपको जो है आराम मिल जाएगा।
हम्म।
और यदि व्यक्ति सुबह उससे संपर्क में आए पंद्रह मिनट, शाम को, तो फिर धीरे धीरे वो भी आनंद में होना शुरू हो जाता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
गुरुदेव ने कहा हमारे हिंदू धर्म वालों ने दो बड़ी गलतियां की।
हम्म।
एक तो ईश्वर का नाम बुढ़ापे में ले लेंगे, है ना।
बुढ़ापे में लो। हम्म।
हाँ, गुरुदेव कहते हैं वो बुढ़ापा जिसको आता है उसको पूछो, सौ रोग लग जाते हैं।
हाँ।
जब घुटने में दर्द होगा तो ध्यान करने का मन ही नहीं करेगा, वो ध्यान जो घुटने के दर्द की तरह चलेगा।
नहीं होगा। हाँ, फिर वो ध्यान घुटने में रहेगा।
फिर गुरुदेव ने फरमाया कि जब सभी प्रकार के विकास की अवस्था युवा अवस्था है, जैसे पढ़ाई करनी है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, शारीरिक विकास करना है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, आर्थिक विकास करना है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, समाज में कुछ करना है उसकी अवस्था जो है वो युवा अवस्था है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
जब सभी प्रकार के विकासों के लिए युवावस्था ही सबसे आदर्श काल है, तो फिर आध्यात्मिक विकास के लिए बुढ़ापा कैसे हो सकता है? और उससे भी आगे बढ़ के गुरुदेव ने एक ऐसी बात की जो मेरे मन को बड़ी जबरदस्त लगी। गुरुदेव ने ये कहा कि जो लोग समझते नहीं वो ऐसी बात कहते हैं कि ईश्वर का ध्यान बुढ़ापे में कर लेंगे। यदि वो ईश्वर आज भरी जवानी में आपके कोई काम नहीं आ रहा है, आपकी जिंदगी को आसान नहीं कर सकता, आपकी समस्याओं को दूर नहीं कर सकता, आपको सफलता में कोई हेल्पफुल नहीं हो सकता, तो वो ईश्वर फिर बुढ़ापे में क्या चमत्कार कर देगा आपके लिए?
हम्म।
अगर भगवान की जरूरत है तो सबसे पहले युवावस्था में, और भारतीय योग पद्धति में योग से जुड़ने का काल युवावस्था ही हुआ करता था।
हम्म।
फिर इनके जीवन में एक समस्या आई और उस समस्या के लिए इन्होंने जितने डॉक्टरों के चक्कर काट सकते थे काटे, और फिर जब सबसे निराश हो गए तो फिर इनको वापस जो है वो गुरुदेव की याद आई। गुरुदेव तो अरे असीम सत्ता है, उनके लिए तो कोई रोग मायने नहीं रखता। गुरुदेव तो हमेशा कहते हैं कि मैं जिस शक्ति को डील कर रहा हूं कृष्ण, है ना, वो एक ऐसी शक्ति है जो बिना इंस्ट्रूमेंट के मूव करता है, तो इसको तो आवश्यकता ही नहीं किसी चीज की। हाँ, लेकिन यह है गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण और दोनों समय रेगुलर ध्यान और अधिकतम नाम जप।
हाँ। हम्म।
चाबी जो है वो नाम जप।
ये मंत्र नहीं है, सच में बता रहा हूँ, ये मंत्र नहीं है, ये आपके है ना जीवन के दुख काटने की मशीन है एक तरीके से, या फिर वो मतलब
वाह क्या बात है। <laughs> ये तो वो डॉक्टर है जिसको जिंदगी भर सैल्यूट करना पड़ेगा। भाई गुरुदेव आपसे कोई फीस तो ले ही नहीं रहे, गुरु तो अपनी शक्ति से जो है आपकी समस्याओं को जो है वो कर रहा है। तो समाधि की स्थिति प्राप्त होने तक अगर आपने बीच में आराधना छोड़ी तो वो सारी समस्याएं जो आपको इस ध्यान से ठीक हुई है वो वापस हो सकती है, क्योंकि वो गुरुदेव ने अपनी ताकत से दबा दी उन चीज़ों को। इस kundalini शक्ति ने उन रोगों को दबा दिया। लेकिन अगर आप इस आराधना को ही छोड़ दोगे, अपने ढाल को ही हटा लोगे, तो वो तो वापस वार करेंगे ही करेंगे। तो ऐसे मुकेश सिंह जी के साथ हुआ, एक डेढ़ महीने ध्यान किया, समस्याएं ठीक हो गई, फिर उसके बाद जो है छोड़ दिया ध्यान करना। फिर क्या हुआ, आप देखो, आप सुनो, अगर आराधना छोड़ देता है व्यक्ति, कृष्ण का नाम छोड़ देता है, तो फिर वापस से क्या समस्या हो सकती है। हाँ, फिर क्या हुआ,
फिर मतलब जो धीरे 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 वापस तोल पकड़ लिया उन्होंने, है ना।
वो वैसी की वैसी हो गई समस्या।
हाँ, मैं सच बता रहा हूँ, मेरा माइंडसेट है ना पूरा चेंज हो गया। मैं पहले इतना नेगेटिव था हर चीज़ को लेके, आज है ना इतना है कि मतलब मुझे कुछ भी ऐसे कोई चीज़ है ना जल्दी से प्रभावित नहीं कर सकती, क्योंकि ये असीम शक्ति है।
जी जी जी,
अब आप अपने पूर्वजों ने कहा है ये बात की है ना, तो बाहर क्या ढूंढ रहा है, वो है जो अंदर है तुम्हारे।
हाँ। <laughs> है जो, और गुरुदेव ही है जो अंदर वाला मार्ग जो है वो शुरू करता है वापस।
तो हाँ, तो अंदर तो आपके है, लेकिन उसको आप देखने का जरिया तो ये ध्यान ही दिला सकता है। रामलाल जी सियाग गुरुदेव के बारे में है ना ये बात बोलना चाहूँगा कि यहाँ आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप जहाँ हो ना वहीं आपके साथ है।
हाँ,
सबसे मतलब बढ़िया चीज़ है ना ये, आपको कोई आप मतलब जैसे अंगुलियां उठाते हैं ना कि आपके बाबा भ्रष्ट हो सकते हैं या आपके गुरुदेव भ्रष्ट हो सकते हैं, यहाँ पे वो कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि आपको कहीं पे भी नहीं जाना।
हम्म, जाना नहीं
मतलब लोगों का माइंडसेट इस अभी इस जनरेशन में ये हो चुका है कि ये गलत है वो गलत है, मतलब वो तार्किक रूप से है ना हर चीज़ को देखते हैं।
जी,
लेकिन इस चीज़ को आप करके देखिए, जो गुरुदेव आपको है ना घर बैठे या फिर आप कहीं पे भी हैं और वहाँ पे आपको ध्यान करवा सकते हैं, तो फिर आप एक बार करके तो देखिए, आपको कहीं पे भी नहीं जाना। आपको अगर कुछ कहीं जाना है तो आप गुरुदेव के है ना मंत्र पे जाइए और वो मंत्र सुनिए और फिर पंद्रह मिनट का यहाँ ध्यान लगाइए, आप कीजिए कोशिश, सब काम होगा आपका। आपके बॉडी में है ना ऑटोमेटिक मूवमेंट होंगे और हंड्रेड परसेंट होंगे ये बात, लेकिन आपको ध्यान तो करना पड़ेगा उसके लिए। ऐसा नहीं है कि फॉर्मेलिटी रूप से छोड़ दो, भरोसा आप मत कीजिए गुरुदेव पे, भरोसा अपने आप दिलाएंगे वो, आप बस ध्यान कीजिए।
ध्यान।
guru siyag siddha yoga के इंटरव्यूज़ की जो श्रृंखला चल रही थी, आज उसमें हम लोग एक कड़ी और आगे बढ़ रहे हैं। और आज हमारे साथ जो है वो है मुकेश सिंह जी, और पैनोरमा से जुड़े रहे, मेरे विद्यार्थी भी रहे हैं। और गुरुदेव ने इनकी ज़िंदगी को, मतलब मैं अगर ये कहूँ कि मुकेश सिंह जी की जो ज़िंदगी है वो आज जो चल रही है तो गुरुदेव के कृपा प्रसाद की वजह से ही है, वरना शायद आज ज़िंदगी इतनी सहज न होती। तो कैसे गुरुदेव ने अपने एक शिष्य को सभी संभाव सब समस्याओं से बचाया, गुरुदेव ने कैसे अपने एक शिष्य को जीवन की जो भी समस्याएं थी, एक भयंकर रोग जो इनको पीड़ा दे रहा था, उससे गुरुदेव ने कैसे इनको दूर किया। तो मुकेश सिंह जी, स्वागत है आज आपका गुरु सियाग siddha yoga के इस कार्यक्रम में।
जय गुरुदेव।
जय गुरुदेव। तो आ, हमने आपको काफ़ी दूर नागौर से जो आज बुला लिया है, तो गुरुदेव के कार्य के लिए आप भी सहज आ गए हैं, तो बहुत ही जो है गुरुदेव की कृपा है।
हाँ, गुरु कृपा। हाँ,
अब, अब हम लोग थोड़ा सा जो है पूरा डिटेल में एक एक चीज़ आपसे जानना चाहेंगे, क्या गुरुदेव की कृपा से आपकी प्रॉब्लम ठीक हुई, आपके और क्या अनुभव रहे ध्यान योग से संबंधित, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो कड़ी है ये बहुत लोगों को जो है प्रेरणा देगी। बहुत लोग जो शायद गुरुदेव के दर्शन के बारे में नहीं जानते हैं, उनको जो पता चलेगा कि इस तरह का रिजल्ट जो मेडिकल साइंस भी नहीं दे पाई, डॉक्टर जिस चीज़ को ठीक नहीं कर पाए, और गुरुदेव की कृपा प्रसाद से केवल भगवान कृष्ण का जो मंत्र है उसको जपने मात्र से और गुरुदेव का दो समय पंद्रह मिनट ध्यान करने मात्र से, न कोई रुपया न कोई पैसा न किसी भी भौतिक चीज़ का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं, और गुरुदेव जो है वो केवल शरण में आकर के हाथ जोड़ के प्रार्थना करने मात्र से गुरुदेव जो है वो ज़िंदगी बदल देते हैं। कैसे कैसे कष्टों को गुरुदेव काट देते हैं। और युवा अवस्था में जो आपको ये प्रॉब्लम थी, पूरी ज़िंदगी जो आज आगे बढ़ी है, तो ये मैं मानता हूँ गुरुदेव की असीम कृपा आपके ऊपर हुई है। वे आपके प्रारब्ध हैं, पूर्व जन्मों के अच्छे पुण्य कर्म हैं, इस वजह से गुरुदेव ने आज आपको जो है अपनी शरण में लिया है। तो पहले तो थोड़ा सा जो है हम जानना चाहेंगे आप कैसे गुरुदेव से जुड़े, और फिर उसके बारे में जानने के बाद फिर हम देखेंगे क्या आपको समस्या थी, उस बारे में बात करें। तो पहले तो बताइए आप कैसे गुरुदेव से जुड़े, क्या आपका प्रारंभ में क्या इंप्रेशन था?
शुरुआत में तो ऐसा था ना कि मतलब युवा अवस्था है और इसमें तो बस खुद की शक्ति है उस पर ज़्यादा फोकस रहता है, ना कि मतलब गुरु की या फिर जो भी मतलब या फिर कोई भगवान देवता, सब कहते हैं बातें अच्छी लगती है लेकिन अपन विश्वास नहीं कर सकते उस बातों पे।
जी। जी। <laughs> जी जी जी।
फिर धीरे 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 वही बात है ना कि इंसान अगर परेशान होता है ना तो फिर वो धीरे धीरे अपने आप ही है ना, मतलब गुरुदेव चाहे, जैसे भगवान चाहे, जिसको जिस रास्ते पे लाना है वो अपने आप लेके आएगा।
जी।
और शायद ये कोई मेरा कल्याण करने के लिए गुरुदेव ने पहले से ही रास्ता दिखाया था।
जी जी जी।
तो शुरुआत ऐसे हुई कि मैं कोचिंग के लिए आया था यहाँ अजमेर, और किसी लड़के ने मुझे बताया था इनके कोचिंग के बारे में सर के, कि आप अगर है ना आपको पढ़ना है ना तो आप कोचिंग में कोई सी में चले जाओ, पर आपको अगर सिलेक्शन लेना है तो आप पेनोरमा जाइए।
हम्म हम्म। जी। अच्छा। <laughs>
क्योंकि उस टाइम क्या हुआ था कि शायद 2013 वाला बैच था, मुझे जितना याद है, या 2000 पुलिस वाला, मतलब 2018 वाला से, अठारह से पहले वाला बैच था, जो भी था मुझे पर्टिकुलर याद नहीं है।
जी।
उसमें से यहाँ से सत्तावन लड़कों में से तिरपन लड़कों का सिलेक्शन हुआ था।
बिल्कुल, निश्चित रूप से गुरुदेव, गुरुदेव की कृपा से हुआ था वो।
ये बात, हाँ, ये मुझे किसी मतलब यहाँ के टीचर ने नहीं बताई है और ना ही ये मतलब कोई स्टाफ वगैरह का बंदा था, उस लड़के ने मुझे कहा कहा था ये बात। फिर मैं यहाँ रूम की तलाश के अंदर भटकता भटकता पूरे दिन, फिर शाम को मैं यहाँ कोचिंग में, मतलब शाम का बैच चल रहा था उस टाइम, तो यहाँ आया मैं कोचिंग में।
जी।
और फिर गुरु, वो गुरु भक्त है, अपने कोचिंग के अंदर फ़ोटो लगा रखी है इन्होंने भी, गुरुदेव दा, दादा गुरुदेव की और गुरुदेव की। तो ऐसा उनको देख के मतलब मुझे हँसी सी आई कि मतलब टीचर है, पढ़े लिखे हैं, फिर भी है ना मतलब इन चीज़ों पे विश्वास करते हैं।
<laughs> ये बाबाओं के चक्कर में पड़ गए है ना।
हाँ, और ये उस टाइम का दौर है जब 2017-18, जब ना 2016-17 या 17-18 के आसपास की बात है, तब आसाराम वाला थोड़ा सा मैटर चल रहा था। मैं उनका अपमान नहीं करता, वो मतलब अपने जगह सही होंगे या नहीं होंगे, मैं कोई ऐसा नहीं है कि मैं उन पर वक्तव्य कर सकूँ, क्योंकि मेरी तो खुद, मैं तो खुद छोटा सा बच्चा हूँ अगर इस मामले में।
जी, जी, जी। जी। नहीं, आपकी बात बीच में मैं रोकूँगा आपको, ऐसा कुछ भी नहीं, अपमान की तो बात ही नहीं है, लेकिन ये एक ऐसा प्रकरण था जिसने भारतीय सनातनी जो हिंदू हैं उनको झकझोर के रख दिया था।
हाँ। हाँ। हाँ सर। हाँ। हाँ। हाँ सर।
क्योंकि आशाराम जी बापू जिनको लोग लाखों नहीं मतलब शायद करोड़ों की संख्या में लोग जिनको मानते थे, और उनका इस तरह का जो है प्रकरण आया सामने, और मैं मेरे परिवार में, मेरे रिलेटिव्स में, मेरे जो फैमिली फ्रेंड्स में ऐसे बहुत से लोग थे जो उनको मानते थे, और फिर उनका जो प्रकरण जब सामने आया तो उसके बाद लोगों का हिंदू धर्म से विश्वास जो है वो हिल गया, गुरुओं पर से विश्वास हिल गया।
हम्म। हाँ। अगर हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। बिल्कुल।
उसमें हम लोग प्रचार के लिए जाया करते थे गुरुदेव के लिए, तो लोग हमको कहते थे कि अरे क्या ये भी होंगे तुम्हारे आसाराम जैसे होंगे ये भी, है ना।
हम्म। हाँ।
हम उनको बताते भाई ये गुरुदेव रामलाल जी सियाग हैं और ये ध्यान है, कह रहे कि नहीं नहीं सब चोर होते हैं, बाबा बाबा सब चोर होते हैं।
हाँ।
तो वो दौर ही ऐसा था उसमें लोगों, आपने अगर गुरुदेव की फोटो को देख के ऐसा सोचा तो आपका गलत नहीं मामला, उसमें माहौल ही ऐसा था और लोगों का गुरुओं पर से तो विश्वास बिल्कुल उठ गया था।
हम्म। तो और ऐसा था। हाँ। हाँ।
जी।
उन, हाँ, उन पे डिसीजन मतलब वो सब अलग की बातें हैं। मतलब उस टाइम जो सामने दिख रहा था वो ऐसा लग रहा था जो, क्योंकि मीडिया में अपन वही देखते हैं जो अपन को दिखाते हैं, जो चल रहा है अपन, और अपना माइंडसेट भी वैसा ही होता है, जो देख देख रहे हैं वही अपन सीख रहे हैं, यही होता है।
जी जी जी। जी।
तो उस टाइम ना ऐसा मुझे देख के लगा मैं कि यार मतलब ये क्या हो रहा है, मतलब कोचिंग के अंदर मतलब गुरु, गुरुओं की फ़ोटो लगा रखी है।
<laughs> हम्म।
संयोग से उसी दिन गुरुवार था तो वो गुरुदेव का ध्यान भी हुआ। तो ध्यान मैं सच में बता रहा हूँ, मैं पूरे दिन से परेशान था।
तो और वो मतलब meditation पंद्रह, जैसे पंद्रह मिनट का होता है तो पंद्रह मिनट का वो उस टाइम ध्यान करवाया था, मतलब कि, कि आधे लड़के वहाँ से मतलब कुछ तो पुराने थे वो तो समझ रहे हैं, बाकी जो नए थे उनके लिए तो सब नए था।
जी।
तो वो मतलब एक मैं, हमारे साथ के बच्चे हैं ना, या हमारे साथ के मतलब जो क्लासमेट थे वो सारे के सारे मतलब ऐसा था कि ऐसा मतलब कि पता नहीं क्या दिखेगा और मतलब हंसने के लिए एक वो टॉपिक मिल जाएगा, वो बात हो गई हमारे लिए।
जी जी हाँ। वाह जी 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 जी।
तो फिर धीरे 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 जब प्रोग्राम शुरू हुआ और गुरुदेव गुरुदेव के बारे में बताया, गुरुदेव रामलाल जी सियाग के बारे में बताया कि आप ऐसे ऐसे है, पंद्रह मिनट ध्यान करो, ये मंत्र है, आप इनकी भाषा में ही बोलिए और इनकी भाषा में ही मनन कीजिए अंदर, और आपको इसमें आप बॉडी में परिवर्तन हो या कुछ ऐसे वाइब्रेशन हो बॉडी में तो आप घबराइए मत, बस इतना ज़रूर बताया था इन्होंने। और फिर हमसे ध्यान करवाया गया। तो मैं पहली बार ना इतनी शांति दिमाग के अंदर और शरीर में मतलब चंचलाहट बिल्कुल ख़त्म हो गई। वो पंद्रह मिनट मेरे जीवन के अंदर मतलब ऐसा आया दौर कि मतलब मैं किस चीज़ के पीछे भाग रहा हूँ और क्या हो क्या रहा है, मतलब जो चीज़ वास्तव में शांति अपन जिसके पीछे भाग रहे हैं वो शांति नहीं दिला रही है।
जी। जी जी जी।
और ये जो अपने पूर्व सन्या संन्यासी है या जो अपने मतलब सनातन धर्म से आ रहे हैं, उनकी मतलब परंपरा आज उनका एक हिस्सा वो जो अपन को मतलब इतना रियलाइज़ करा दे एकदम से कि है ना आप सच में है ना एकदम शांत हो सकते हो, बिल्कुल वो बोलते हैं ना शून्य की स्थिति आ जाती है दिमाग में, वो वाली स्थिति।
बिल्कुल।
मुझे ऐसा लगा कि हाँ है कुछ बात। तो फिर थोड़ा सा मतलब माइंडसेट अलग हुआ।
हम्म।
फिर धीरे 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 धीरे, क्योंकि पैनोरमा इंस्टीट्यूट है ना, यहाँ पे एक चीज़ अच्छी है, आपको पढ़ाई और क्लास ये है ना वो तो अपना काम है, लेकिन ध्यान ज़रूर यहाँ मिलेगा आपको, मतलब वो चीज़ है जो कहीं नहीं मिल सकती। और ख़ास तौर से शिक्षण संस्था में कहीं पे भी इस चीज़ की चर्चा नहीं है। सब प्रार्थना ज़रूर सब करवाते हैं, लेकिन प्रार्थना किसके लिए करनी चाहिए और वास्तव में है ना वो चीज़ क्या है, वो रियलाइज़ आपको ध्यान से ही होगा ना। मतलब ध्यान का अर्थ ही यही है कि है ना पूरा ध्यान है वो एक जगह ले आना।
हाँ, मतलब जो चंचल मन है, जो भाग रहा है, जो परेशान है, व्यथित है, व्याकुल है, उस मन को रोक करके और अपने आत्म तत्व को थोड़ी देर, जैसे मैं आपको गुरुदेव की बात बताऊं, गुरुदेव कई बार कहते थे कि वे जागृत अवस्था में यहाँ इसलिए ध्यान करवाता हूं मैं क्योंकि आत्मा यहाँ विराजमान है।
हाँ। हम्म। हम्म। विराजमान।
फिर गुरुदेव फरमाते थे कि दुख सारे इस शरीर को है, आत्मा तो आनंद में है, आत्मा को कोई दुख नहीं है, जितने दुख है वो सारे पीड़ा जो है वो इस देह को है।
हम्म। आनंद में। हाँ। हम्म।
और यदि ध्यान की अवस्था में आप पाँच सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए भी यदि उस आत्मा के संपर्क में आ जाते हैं या ध्यान करते हैं, तो वो आनंदमय है, तो आप भी आनंद में हो जाएंगे।
हम्म।
और वो जो समस्या, जो दुख, पीड़ा, तकलीफ, रोग चल रहा है, उससे कट जाएंगे कुछ देर के लिए, और जैसे ही कट जाएंगे वो फिर घंटों के लिए, कई दिनों के लिए उससे आपको जो है आराम मिल जाएगा।
हम्म।
और यदि व्यक्ति सुबह उससे संपर्क में आए 15 मिनट, शाम को, तो फिर धीरे धीरे वो भी आनंदमय होना शुरू हो जाता है।
हम्म। हाँ।
पर चूंकि, हाँ जी आप बताइए पहले।
पर हाँ, एक एक बार शुरुआत मतलब अगर सही दिशा में की जाए तो मंजिल तो पक्का मिलेगी, चाहे वो कोई सा भी क्षेत्र हो।
जी बिल्कुल
कि ज़रूरी नहीं है कि कोई काम हो, पढ़ाई हो, चाहे भगवान का रास्ता हो, चाहे पूजा पाठ का हो, चाहे भजन का हो, चाहे ध्यान का हो, मतलब सब अपनी जगह सही है, पर शुरुआत तो होनी चाहिए। बस शुरुआत कहाँ से होती है वो निर्भर करता है कि आप कहाँ हैं।
निर्भर करता है। तो आप कोचिंग आए और फिर आपका शुरुआत में मन नहीं था ध्यान करने का, आपको लगा कि शायद कुछ हंसी मजाक करेंगे अपन इस तरह, लेकिन वहाँ मामला सीरियस निकला और आपका ध्यान लग गया बड़ा ज़बरदस्त जो है 15 मिनट, और वो शांति, जिस शांति के लिए भगवान कृष्ण ने कहा है कि वो इंद्रिया अतीत आनंद है, है ना, हाँ वो महसूस हुआ आपको।
हाँ। हम्म। सीरियस निकल गया। <laughs> हाँ। वो शांति। हम्म। मैं सच बताता हूँ सर, पता नहीं क्यों मतलब ऐसा है ना हुआ था मेरे साथ कि जितनी बार है ना मैं पूजा पाठ करने की कोशिश की, देखो मेरा है ना <laughs> तीन चार बार मेरा एक्सीडेंट हुआ था, तो मतलब घटना ऐसा घट, ऐसी घटित हुई थी कि मैं कुछ करूँ शुरुआत और वो गड़बड़ हो जाए मामला।
जी जी अच्छा।
तो है ना मतलब फिर मैंने ये बचपन की बातें हैं, छोटी छोटी छोटी, मतलब एक बचपन में क्या अगर अपन पेन भी चुभ जाता है तो अपने को लगता है पता नहीं क्या हो गया कैसा, तो मतलब छोटी छोटी चीज़ें हैं।
<laughs> जी
लेकिन उसके बाद में है ना मैं इन चीज़ों पे आस्तिक बिल्कुल नहीं था, एकदम मैं ये शुद्ध रूप से नास्तिक था उस टाइम तक तो मैं।
जी अच्छा।
लेकिन फिर धीरे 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 ध्यान के, फिर मैंने धीरे धीरे ध्यान शुरू किया। मैं अपने रूम पे धीरे धीरे ध्यान शुरू करने, शुरुआत में ये होता था कि मैं कि जैसे परेशान था कोई चीज़ की, मतलब कोई पर्सनल चीज़ों से लेके, तो मैं बहुत रोता था उस टाइम, जोर जोर से रोता था। कभी कभी तो यहाँ पे एक बार तो हमारे कोचिंग के अंदर हुआ था, तो मुझे पकड़ के तीन आदमी <laughs> दया तो कि मैं तू रुक भाई, तुम्हारी वजह से ये दान वो डर गए हैं सारे।
<laughs> हाँ।
<laughs> उस टाइम शायद सुरेंद्र शाह वगैरह थे, रोहित सास जी, तो उनके टाइम की बात है ये।
जी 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 जी
तो आप meditation तो देखो शुरुआत तो करनी पड़ेगी। आ, मतलब आप सब जगह अगर घूम लिए हो, आपके मन में अगर कहीं मतलब थोड़ा बहुत भी अगर उद्वेग है कि मुझे इधर जाना है उधर, तो आप वो पहले जाके आइए, उसके बाद है ना फिर आइए और फिर ध्यान कीजिए।
बहुत बढ़िया। फिर गुरुदेव की शरण में आ जाइए आप।
हाँ, फिर आपको लगेगा कि सच में है ना मैं किस चीज़ के लिए दौड़ रहा हूँ, वो चीज़ यही है।
जी जी जी।
और सबकी अपनी अपनी ज़रूरतें हैं। पर यह है मैंने मतलब ध्यान का जैसे किया, लेकिन पर्टिकुलर मतलब ऐसे आज कर लिया, कल नहीं किया, परसों किया, ऐसे धीरे धीरे मतलब शुरुआत में मेरा कोई फिक्स नहीं था कि भाई जब मन करता था तब कर लेते थे, क्योंकि जवानी मतलब जोश रहता है उसमें है ना, वो हाँ हाँ तो किसी ने वो मतलब कोई कुछ बोल देता है कि क्या यार तू अभी तो मतलब बूढ़ा थोड़ी हो गया तू, वो वो चीज़ उस टाइम समझ में नहीं आती, लेकिन धीरे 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 आ ही जाती है।
हाँ, उसमें थोड़ा सा भगवान भगवान कम याद आते हैं, है ना। हाँ हाँ
फिर ये हुआ,
आपने अभी जो बात कही, गुरुदेव ने इस दिशा में एक बात कही है, जैसे आपने कहा ना कि लोगों ने आपको कहा कि अभी तो तुम बुढ़ापा थोड़ी है, जवानी है, अभी तो इन जिंदगी जियो, क्या बाबा जी बाबा जी चक्कर में पड़ गए हो, ये क्या ध्यान व्यान शुरू कर दिया है, ये तो ओल्ड एज में करने की चीज़ें।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो गुरुदेव ने इस दिशा में एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, गुरुदेव के काफ़ी स्पीचेस में आपको दिखेगी वो बात।
बिल्कुल। हम्म।
गुरुदेव ने कहा है हमारे हिंदू धर्म वालों ने दो बड़ी गलतियां की।
हम्म।
एक तो ईश्वर का नाम बुढ़ापे में ले लेंगे, है ना।
बुढ़ापे में लो। हम्म।
हाँ, गुरुदेव कहते हैं वो बुढ़ापा जिसको आता है उसको पूछो, सौ रोग लग जाते हैं।
हाँ।
जब घुटने में दर्द होगा तो ध्यान करने का मन ही नहीं करेगा, वो ध्यान जो घुटने के दर्द की तरफ से आएगा।
नहीं होगा। हाँ, फिर वो ध्यान घुटने में रहेगा।
फिर गुरुदेव ने फरमाया कि जब सभी प्रकार के विकास की अवस्था युवा अवस्था है, जैसे पढ़ाई करनी है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, शारीरिक विकास करना है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, आर्थिक विकास करना है उसकी अवस्था युवा अवस्था है, समाज में कुछ करना है उसकी अवस्था जो है वो युवा अवस्था है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
जब सभी प्रकार के विकासों के लिए युवावस्था ही सबसे आदर्श काल है, तो फिर आध्यात्मिक विकास के लिए बुढ़ापा कैसे हो सकता है? और उससे भी आगे बढ़ के गुरुदेव ने एक ऐसी बात कही जो मेरे मन को बड़ी जबरदस्त लगी। गुरुदेव ने ये कहा कि जो लोग समझते नहीं हैं वो ऐसी बात कहते हैं कि ईश्वर का ध्यान बुढ़ापे में कर लेंगे। यदि वो ईश्वर आज भरी जवानी में आपके कोई काम नहीं आ रहा है, आपकी जिंदगी को आसान नहीं कर सकता, आपकी समस्याओं को दूर नहीं कर सकता, आपको सफलता में कोई हेल्पफुल नहीं हो सकता, तो वो ईश्वर फिर बुढ़ापे में क्या चमत्कार कर देगा आपके लिए?
हम्म। हम्म।
अगर भगवान की जरूरत है तो सबसे पहले युवावस्था में, और भारतीय योग पद्धति में योग से जुड़ने का काल युवावस्था ही हुआ करता था।
हम्म।
जब व्यक्ति गुरुकुल में रहा करते थे उस समय पहली बार उनका परिचय योग से करवाया जाता था।
हम्म।
गुरुकुल में तीन चार साल योग की अभ्यास करने के बाद उनका शरीर इतना स्ट्रांग होता था कि वो शादी कर पाते थे।
हम्म। हम्म।
फिर पच्चीस साल के गृहस्थ जीवन में जीते हुए, अब गृहस्थ जीवन में जीते हुए भी वो पच्चीस साल ध्यान योग करते थे, आराधना भी करते थे, कर्तव्यों का निर्वाह भी करते थे।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
फिर पचास साल की उम्र में तीसरा आश्रम शुरू होता था, उसको वानप्रस्थ कहा गया है।
हम्म।
उसमें घर परिवार में रहते तो थे लेकिन ज्यादा ध्यान नहीं देते थे, अलग रह करके अपनी आराधना करते थे।
हम्म।
अब उनकी अगली पीढ़ी है वो गृहस्थ में आ जाती थी, और पिचहत्तर का होते ही तो घर छोड़ करके जंगल में चले जाते थे, क्योंकि वो उसको पचास पचपन साल हो गए थे ध्यान करते करते।
हम्म।
और पिचहत्तर के बाद फिर आखिरी आश्रम आता था संन्यास आश्रम, जिसमें फिर वो सिद्ध हो चुके होते थे पचास साल आराधना करने के बाद, और फिर वो अपना वन में अंतिम जीवन बिता के योग की अवस्था में समाधि को प्राप्त करके मोक्ष को प्राप्त करते थे।
हम्म। हम्म।
ऐसा संतुलित हमारा जीवन था। पर जब से कलिकाल प्रारंभ हुआ है, ये आश्रम व्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई है।
हम्म। हम्म।
मनुष्य किसी मर्यादा को मानने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल।
मनुष्य जो है उच्च श्रृंखल मन के साथ जिधर उसका मन कह रहा है, जो वो करना चाहता है, उस मन के पीछे भाग रहा है, और बावड़ा हुआ मन के पीछे भागता है, शांति उसको कहीं मिलती नहीं है। ठीक है, तो भारतीय दर्शन में ये आपकी बात बड़ी महत्वपूर्ण है, युवावस्था ही आध्यात्मिक विकास की जो सर्वश्रेष्ठ अवस्था है। पर चूंकि आपको, जैसे अब आपके इंटरव्यू को कंटिन्यू कर लेते हैं, आपने बताया कि आपने ध्यान तो किया गुरुदेव का, लेकिन बाद में किसी ने कह दिया क्या अभी तुम ध्यान व्यान कर रहे हो, तो फिर आपने छोड़ दिया।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
मैं हमारे दर्शकों को बताना चाहूँगा कि मुकेश सिंह जी ध्यान से जुड़े, उसके बाद कभी करते थे कभी नहीं करते थे, फिर इरेगुलर हो गए।
हाँ, म- उस टाइम।
अब मैं जो दूसरा पक्ष है इस इंटरव्यू का उधर इनको ले जाना चाहूँगा। फिर इनके जीवन में एक समस्या आई और उस समस्या के लिए इन्होंने जितने डॉक्टरों के चक्कर काट सकते थे काटे, और फिर जब सबसे निराश हो गए तो फिर इनको वापस जो है वो गुरुदेव की याद आई। तो उस दिशा में थोड़ा हम जानने का प्रयास करेंगे। मुकेश सिंह थोड़ा सा उस पक्ष पे प्रकाश डालिए। जी।
उस टाइम ये होता कि हॉस्टल में था मैं, और हॉस्टल में फिक्स है कि मतलब वो परिवार है सारा, उसमें कुछ ना तो तेरा है ना मेरा है, वो जिस जो जो मिल गया वो मेरा है बस, चाहे मतलब कुछ भी हो चीज़ें।
जी। अच्छा। हाँ। कुछ भी हो।
हाँ, एक दो चीज़ें पर्सनल होती थी बस, जो <laughs> बाकी है ना कोई भी पर्सनल नहीं है वहाँ पे।
जी, जी, जी।
तो किसी आ, मेरे साथी के ही है ना, उस टाइम एलर्जी या खुजली जो दाद बोलते हैं, वो फंगस से जो होता है, रिंग बॉर्न भी बोलते हैं, मतलब वो सारे मतलब उसके उसके थे।
जी। जी।
तो मैं ना वो उसके होने के, वो मेरा साथ रूम रूममेट था मेरा, तो धीरे वो मेरे आ गए। और मेरे आने के बाद में ऐसा हुआ कि मैं थोड़ा सा है ना इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देता था, मतलब वो कहते हैं ना कि बाबा वगैरह कि भाई सब अगरबत्ती की लगा लो ऊपर, या फिर मतलब ऐसे कुछ भी जो छोटे मोटे टोटके हैं वो कर लो, हो जाएगा सही।
हम्म।
मैं कहा ठीक है, उस पर है ना या गर्मी से हुआ है, मतलब इन चीज़ों पे थोड़ा सा रहता है अपने कि भाई गर्मी से हुआ होगा, तो मैंने ध्यान नहीं दिया।
हम्म। जी।
और फिर उसके बाद में मैंने हॉस्पिटल में दिखाया, वो पंद्रह दिन का ट्रीटमेंट दिया था, तीन चार दिन लिया, ठीक हो गया, फिर छोड़ दिया, और फिर वो वापस हो गया, उसके बाद वापस ट्रीटमेंट लिया, फिर वो वापस हो गया।
जी। जी।
ऐसे करते करते ला मतलब दो तीन बार तो हो गया। फिर मैंने पर्टिकुलर चार महीने ये कोर्स लिया था एलर्जी का,
अच्छा, किससे लिया आपने कोर्स? मेडिकल डॉक्टर से ही लिया ना?
डॉक्टर से लिया मैंने, और मतलब प्रतिष्ठित अजमेर के अंदर जो हॉस्पिटल है ना उनसे लिया है, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा यहाँ।
जी, जी, जी। जी। हाँ, स्किन के स्पेशलिस्ट हैं।
हाँ, यहाँ स्किन के स्पेशलिस्ट हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर एक से लिया है, क्योंकि है ना वो होता है ना कि इनसे नहीं हो रहा तो इनसे ठीक होगा, जैसे इनका कोर्स ले लिया पहले वो ठीक हो गया, फिर वापस ही हो गया, तो ऐसे करके करते मुझे तीन चार महीने, पाँच महीने, छः महीने हो गए।
जी, जी, जी। उनसे। जी। जी।
फिर स्थिति इतनी विकराल हो गई कि है ना मेरे हाथों पे आ गए, और मतलब मेरे बॉडी पे मतलब काफ़ी जगह इतने हो गए कि उनसे वो पिस के साथ जो खून है ना वो शुरू हो गया आना।
अच्छा, थोड़ा सा उसमें पूरा बताइए क्या समस्या होती है उसमें, थोड़ा सा गहराई में बताइए कि मतलब
गहराई तो मतलब ये है कि एलर्जी से मतलब लगभग लगभग समझ जाते हैं सारे, और जो खुजली या रिंग वॉर्म बोलते हैं मोस्टली, हाँ चमड़ी, हाँ।
जी, मतलब ये चमड़ी से रिलेटेड कोई रोग है जिसमें जो कि मैंने देखा था आपको, तो पूरे शरीर में बड़े-बड़े इनको जो है ऐसे फफोले जैसे घाव हो रखे थे और उनसे खून निकल रहा था।
हाँ। फफोले और हाँ हाँ। खून, हाँ खून और पीस मतलब इतना बुरी तरीके से था।
कि है ना, मैं मतलब मेरे साथ थी जो हॉस्टल में मैं बता बता रहा हूँ, जो परिवार है मेरा, है ना, उसमें मेरे जो साथ के थे ना, वो मतलब थोड़ी सी दूरी रखने लगे मुझसे।
जी। जी।
ये स्थिति आ गई मेरी।
मतलब साथी भी भयभीत रहने लगे कि ये हालत हो सकती है अगर जो है हम दूर हैं।
हाँ, क्यों? क्योंकि पहले तो है ना, मतलब अंदर कपड़ों के अंदर थे तो दिखे नहीं किसी को, बस परेशान मैं था।
जी।
और उसके बाद हाथों पे आ गए, और हाथों पे इतने बुरी तरीके से आए, मैं खुद बताता हूँ, मेरे पास पड़ी है वो फोटोएं, तो मैं उनको देखता हूँ ना तो मुझे ये स्थिति होती है, मतलब खुद अपने आप ऐसे घिन सी आती है खुद को, दूसरे को तो दूर की बात है, खुद को आती है।
जी। जी।
और मैं इतना कॉन्फिडेंस गिर गया था मेरा कि अब मैं करूँ तो करूँ क्या, क्योंकि ट्रीटमेंट ले अपने पास सीधी सी बात है, ट्रीटमेंट के अलावा कोई इलाज नहीं है, है ना।
जी।
अपन डॉक्टर के पास भाग सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, या फिर कोई मेडिकल है, उसको मेडिकल पे कोई बंदा रह रहा है अपने जानकार का, उससे पूछ सकते हैं भाई कि यार ये हो रहा है, बार बार हो रहा है, बस इससे ज़्यादा अपनी अप्रोच नहीं होती, क्योंकि अपन सामान्य परिवार से आते हैं तो इतना बड़ा आगे जा भी नहीं सकते।
जी।
तो मैंने लास्ट के अंदर फिर मैं परेशान, इतना परेशान हो गया कि कपड़े मेरे, उनसे खून निकलता था तो मेरे कपड़े चिप जाते थे बॉडी के, और मतलब खोलते वक्त तो इतनी बुरी हालत होती थी, क्योंकि अब स-, आप समझ सकते हो मैं पूरा, हाँ।
ओहो हो। अगर कपड़ा चिपक रखा है घाव के, उसको उतारोगे तो चमड़ी उतर जाएगी उसके साथ में।
हाँ, फिर
आपने मुझे एक बात और बताई थी, मुझे याद है कि सर पीछे भी हो रखे हैं तो मैं सोता हूँ तो वो घाव फट जाते हैं तो
हम्म, हाँ हाँ बिल्कुल, मैं बैठ नहीं सकता था, मेरी ये स्थिति थी। ए, आगे और पीछे मतलब यहाँ जहाँ अब, अ, मतलब ये पेट का हिस्सा है, इससे लगा के यहाँ घुटनों तक, ये मेरा पूरा का पूरा मतलब सड़ गया था एक तरीके से, इतनी बुरी हालत हो गई थी।
जी। अच्छा, दवाइयाँ चल रही थी उस समय तक?
और दवाइयाँ चल, मतलब दवाइयाँ लेते हैं, मतलब बहुत लोगों ने बताया था मुझे ट्रीटमेंट, मतलब देसी नुस्खे और है ना वो क्या क्या, जैसे नीम का करना है, या फिर है ना किसी ने गौमूत्र का बताया था कि गौमूत्र पियो और गौमूत्र लगाओ, हाँ मैं बता ऐसा, और वो जो राख होती है वो लगाओ, सब मतलब जितने उपाय थे ना मेरी, देखो मेरी दृष्टि में जितने आए मैंने वो किए डॉक्टर से लगा के, ऐसा नहीं है क्योंकि हाँ हाँ आयुर्वेद भी लिया था, आयुर्वेद से तो है ना मैं सच में बता रहा हूँ कि फ़र्क बाद कितना टाइम बाद में आता मुझे नहीं पता आयुर्वेद से, लेकिन मुझे है ना उन वो है ना एलर्जी शुरू हो गई।
<laughs> जी। <laughs> मतलब <laughs> डॉक्टर, आयुर्वेद, नीम हकीम। हाँ। अच्छा, आयुर्वेद से उल्टा और प्रॉब्लम है।
हाँ, और ना वो डंक टाइप से है ना निकल गए उनका, ए- इतना ऐसा हुआ था ये मैंने, क्योंकि मैंने डायरेक्ट किसी फिजिशियन से नहीं लिया था उस टाइम, मतलब डॉक्टर से नहीं लिया था, मेडिकल वाले से लिया था।
ओहो हो। जी जी जी।
तो वो जो आयुर्वेद के होते हैं ना उनको दिखा के वो वहाँ बैठते थे, अब मुझे नाम नहीं याद उनका, मैं तो मेडिकल ही बोलूँगा कि भाई मेडिकल से लिया मैंने, तो उन्होंने दिया था, तो उससे मेरा प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ गई।
जी जी जी। जी।
और फिर लास्ट में फिर मैं आया था
शायद आप AIIMS गए थे उसके बाद जोधपुर?
AIIMS में, मतलब बाद में गया था, है ना, ए, एक मिनट, तो मैं गुरु मतलब उसके बाद मैं उस टाइम इन्हीं का स्टूडेंट था, तो ये मतलब हमेशा बोलते थे कि ये रोग ठीक हो रहा है, वो रोग ठीक हो रहा है, वो ठीक हो रहा है।
अच्छा। <laughs>
तो मैं <laughs> मैं शाम का टाइम था, क्योंकि उसी टाइम इनके कोचिंग का मतलब शायद आठ बजे साढ़े आठ बजे कोचिंग छूटती थी उस टाइम, है ना।
जी जी जी।
तो मैं उसी टाइम आया आठ बजे के आसपास, चुपचाप मुंह बांधे हुए, कि क्योंकि मेरे हाथ इतने गल चुके थे उस टाइम खुजली में कि मैं अपनी ही आइडेंटिटी छुपा रहा था लोग, क्योंकि जानते थे, क्योंकि क्लास वहीं क्लास थी मेरी।
जी।
तो मैं आया था शाम को, इनसे बात की सर से, मैं उस टाइम तो रोने लग गया था। मैं कि जीवन है ना मुझे चाहिए, लेकिन ये खुजली वाला जीवन नहीं चाहिए। और ना अब मैं इतना परेशान हो गया हूँ क्योंकि खून वैसे ही निकल रहा है, कम से कम या तो मौत आ जाए या खुजली ठीक हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि आदमी क्या करे जब सब कुछ है ना हाथ से निकल जाता है ना, तो कुछ नहीं रहता।
हम्म।
फिर मैं ये इन्हीं के पास सर को बताया, सर बताओ आप।
हाँ, तो मैं अपने दर्शकों को थोड़ा बताना चाहूँगा इस मामले में कि मैं क्लास ले रहा था और चूँकि मुकेश सिंह जी राठौड़ नाम है आपका और आप मेरे स्टूडेंट रहे हैं और एक बहुत अच्छा सुंदर अच्छा सुंदर चेहरा शरीर भगवान ने इनको अच्छा रूप रंग दिया है, तो मेरे मन में वही छवि थी मुकेश सिंह जी की।
<laughs>
तो ये आए क्लास के, मैं शायद क्लास ले रहा था तो इन्होंने इशारा किया कि बाहर कोई आए हैं, स्टूडेंट आए हैं, तो मैंने कहा ठीक है। तो इन्होंने चेहरे पे पूरा यहाँ रूमाल बांध रखा था ऐसे, तो मैं थोड़ा बहुत तो पहचान गया, मैं कह रहा मुकेश सिंह जी, लेकिन आंखों पे ये क्यों बांध रखा है इन्होंने, मतलब चेहरे पे क्यों बांध रखा है, केवल आंखें आंखें दिखाई दे रही थी।
हम्म।
तो इन, इन्होंने कहा सर मेरे को आपसे बात करनी है, थोड़ा सा इधर आप साइड में आए। तो इंस्टीट्यूट के, मुझे याद है इंस्टीट्यूट के बाद उस साइड में कॉर्नर था, वहाँ पे हम लोग खड़े होकर बात कर रहे थे। तो इन्होंने फिर अपनी जो समस्या थी वो बताई। इनका हाथ देखा मैंने, मैंने कहा चेहरे से हटाओ, फिर इन्होंने चेहरे से हटाया तो पूरे चेहरे पे बड़े बड़े घाव जो है वो हो रखे थे, हाथ पे तो भयंकर था और ऐसा देख के लग रहा था इसमें से खून निकल रहा है, और ये लगातार रोए जा रहे थे उस समय। जो मुझे इनकी आज भी धुंधली यादें हैं, ये दो हज़ार और
अ, अठारह की बात है शायद।
सत्रह अठारह के आसपास की बात है, तो आज पाँच साल हो गए।
हम्म।
तो मुझे जितनी याददाश्त है तो इनकी आंखों से अविरल आंसू बह रहे थे और इन्होंने अपनी प्रॉब्लम का बताया कि सर ऐसे ऐसे मेरी प्रॉब्लम हो गई और मैं इतना डॉक्टरों से इलाज ले चुका हूँ, आयुर्वेद का बताया इन्होंने, मैं आयुर्वेद से इलाज ले चुका हूँ, काढ़े पी चुका हूँ, नीम नीम जो कुछ होता था मैंने सब कर चुका हूँ।
<laughs> हाँ।
और फिर मुझे इनके शब्द याद हैं आज भी, उन्होंने कहा था या तो गुर्दे मेरे इसको ठीक करते हैं, नहीं तो फिर मैं आत्महत्या कर लूँगा।
हाँ बिल्कुल, ये सच बात है।
ठीक है, मैं ये ज़िंदगी जीना नहीं चाहता।
मैंने यही मेरे वक्तव्य थे उस टाइम, क्योंकि इतना परेशान हो गया था मैं।
जी जी
फिर इन्होंने मुझे यही बात कही कि जब इतने बड़े-बड़े रोग कैंसर और एड्स जब पेशेंट ठीक हो सकते हैं जो माइग्रेन से हैं, क्योंकि मेरे क्लास में मतलब एक लड़की थी, मुझे उनका या नाम याद नहीं, हाँ हाँ उनके माइग्रेन था, तो उन हाँ
हाँ, बसंती जांगीड़ नाम है उसका। माइग्रेन भयंकर वाला माइग्रेन था, मतलब माइग्रेन की एक चरम अवस्था होती है वो थी।
हाँ तो उनके ठीक हुआ था।
बिल्कुल।
तो फिर मतलब अंत वो बोलते हैं ना कि आदमी सब जगह भाग के फिर है ना, वो शुरुआत में जो मैंने कही आना तो वही है।
<laughs> आ, भाई गुरुदेव की याद, मतलब ये आपकी नहीं है, ये हम सब मानवों की समस्या है कि जब तक माया के जीवन में मन लगता है तो उसमें भागते रहते हैं, दुख समस्या सब कर लेते हैं।
हम्म।
फिर जब सब जगह से व्यक्ति निराश हो जाता है फिर उसको भगवान की, गुरु की जो है वो याद आती है। तो समझ सदगुरुदेव श्री रामलाल जी सियाग के ध्यान से पहले जुड़ गए थे, लेकिन बाद में फिर जो है आपको समस्या हुई।
हाँ, बिल्कुल।
और मैंने इनको यही कहा था, उसमें मुझे याद है, मैं कहा था देखो ये, मैंने उदाहरण दिए थे कि ये देखो बुधा राम जी अपने गुरु भाई हैं, इनके ये समस्या थी ठीक हो गई, किसी का एड्स ठीक हो गया, देखो इसके माइग्रेन ठीक हो गया, देखो इसके कैंसर ठीक हो गया। गुरुदेव तो असीम सत्ता है, उनके लिए तो कोई रोग मायने नहीं रखता। गुरुदेव तो हमेशा कहते हैं कि मैं जिस शक्ति को डील कर रहा हूँ कृष्ण है ना, वो एक ऐसी शक्ति है जो बिना इंस्ट्रूमेंट के मूव करता है, तो इसको तो आवश्यकता ही नहीं किसी चीज़ की। हाँ, लेकिन यह है गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण और दोनों समय रेगुलर ध्यान और अधिकतम नाम जप।
हाँ। हम्म।
चाबी जो है वो नाम जप।
ये मंत्र नहीं है, सच में बता रहा हूँ, ये मंत्र नहीं है, ये आपके है ना जीवन के दुख काटने की मशीन है एक तरीके से। या फिर वो मतलब अगर मैं उस टाइम जैसे सर ने बताया मुझे, मतलब कि आप तो बस जैसे पंद्रह मिनट का ध्यान होता है सुबह शाम, तो आप बीस मिनट का करो।
वाह क्या बात है। <laughs> बिल्कुल।
उस टाइम मुझे यही बात बोली थी।
हाँ।
तो उस टाइम है ना मेरे मतलब बॉडी में मूवमेंट होना शुरू हो गए थे। मैं जैसे ध्यान करना शुरू किया मैंने, और फिर मैंने शायद डेढ़ महीने के आसपास कंटिन्यू ध्यान किया था उस टाइम, है ना, मेरे ठीक हो गए थे।
जी।
फिर वही बात है कि बुढ़ापे की लाठी तब तक ही है जब तक अपन चल नहीं सकते, और अगर चाहे बूढ़े हैं चाहे कुछ भी हो, थोड़ी सी अगर जोश आ गया तो लाठी सबसे पहले छूटती है।
<laughs> जी जी। जी जी।
तो वो ध्यान छोड़ दिया और <laughs> वापस हो गया।
<laughs>
ये तो मतलब जैसे दरवाजे पे बैठा था कि है ना ये गुरुदेव साइड में हो और मैं आऊँ वापस।
जी जी। अच्छा, मैं आपको यहाँ रोकूंगा, हमारे दर्शकों को ये बात बतानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो भी लोग इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, गुरुदेव ने एक बार नहीं हजार बार कहा है कि अगर इस आराधना को छोड़ दोगे तो ये रोग, ये समस्याएं आपको फिर से हो जाएंगी। तो ये तो वो डॉक्टर है जिसको ज़िंदगी भर सैल्यूट करना पड़ेगा। भाई गुरुदेव आपसे कोई फीस तो ले ही नहीं रहे, गुरु तो अपनी शक्ति से जो है आपकी समस्याओं को जो है वो कर रहा है। तो समाधि की स्थिति प्राप्त होने तक अगर आपने बीच में आराधना छोड़ी तो वो सारी समस्याएं जो आपको इस ध्यान से ठीक हुई है वो वापस हो सकती है, क्योंकि वो गुरुदेव ने अपनी ताकत से दबा दी उन चीज़ों को। इस kundalini शक्ति ने उन रोगों को दबा दिया। लेकिन अगर आप इस आराधना को ही छोड़ दोगे, अपने ढाल को ही हटा लोगे, तो वो तो वापस वार करेंगे ही करेंगे। तो ऐसे मुकेश सिंह जी के साथ हुआ, एक डेढ़ महीने ध्यान किया, समस्याएं ठीक हो गई, फिर उसके बाद जो है छोड़ दिया ध्यान करना।
बिल्कुल। हम्म।
फिर क्या हुआ, आप देखो, आप सुनो, अगर आराधना छोड़ देता है व्यक्ति, कृष्ण का नाम छोड़ देता है, तो फिर वापस से क्या समस्या हो सकती है। हाँ, फिर क्या हुआ?
फिर मतलब जो धीरे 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 वापस तुल पकड़ लिया उन्होंने, है ना।
वो वैसी की वैसी हो गई समस्या।
हाँ, स्थिति बढ़ने लगी बढ़ने लगी। फिर है ना मेरे साथ में, मेरे हॉस्टल में मेरे साथी थे हिम्मत, हिम्मत सिंह, तो उन्होंने मुझे बोला कि आप AIIMS जाइए, आप फालतू इधर उधर मत भटकिए, अब है ना वहाँ जाइए, ठीक है।
जी जी। ठीक है। जी।
मैं कहा ठीक है, मतलब क्योंकि वही बात है ना, अपने को तो जो दिख रहा रास्ता वहीं निकल जाओ।
जी।
तो वहाँ चला गया मैं, मैंने ट्रीटमेंट शुरू किया और उसके बाद तीन महीने मेरा लास्ट पाँच दिसंबर को मेरा ट्रीटमेंट था, लास्ट अपॉइंटमेंट वहाँ। और शुरू कब हुआ था मेरा? नवंबर, एक साल पहले, मतलब जो एक साल मतलब तेरह महीने के आसपास हो गए थे मुझे इस चीज़ को।
जी जी।
लेकिन उसमें उस दौरान वो सिर्फ दवाइयों से ठीक हुआ और या गुरुदेव के, मतलब ठीक नहीं हुआ, वो वो दब गया था और गुरुदेव से उस टाइम ठीक हुआ था।
जी।
फिर AIIMS को मैंने ट्रीटमेंट छोड़ दिया, डॉक्टर ने मुझे बोल दिया फ्री कि आप है ना आप जाओ, अब ये नहीं होगा। ये पाँच दिसंबर की बात है मुझे, हाँ हाँ ये पाँच दिसंबर की याद है, दो हज़ार अठारह या सत्रह, मुझे इतना शायद अठारह ही था।
अच्छा, AIIMS के डॉक्टर ने आपको कह दिया कि अब ये ठीक नहीं हो सकता। मतलब भारत के सर्वोच्च मेडिकल संस्थान AIIMS ने आपको कह दिया कि अब आपकी बीमारी ठीक नहीं हो सकती, डॉक्टर के शब्द थे।
हम्म। नहीं सर ठीक हो गई है, हाँ ठीक हो गई है।
अच्छा, ठीक हो गई है।
उन्होंने उनके वक्तव्य ये थे कि ठीक हो गई है।
अच्छा। हम्म हम्म।
मैं ठीक है, फिर मैं मतलब एकदम उस टाइम मुझे ऐसा लगा था कि मुझे गोल्ड मेडल मिल गया है, क्योंकि रोग से आदमी किसी से सबसे है ना आदमी वो परेशान होके है ना मतलब बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अगर शरीर साथ नहीं हो तो कुछ भी साथ नहीं है।
अच्छा, ठीक। नहीं कर सकते, ये बिल्कुल सत्य है।
तो मैं वहाँ से आया पाँच को और शायद तेरह तारीख को मेरे वापस हो गए।
ओहो हो, देखो आप।
तेरह दिसंबर को मैं यहीं अजमेर था। फिर है ना मैं पूर्ण रूप से ध्यान करना शुरू किया और वो दिन है मतलब मैंने ना तो मैंने ध्यान छोड़ा और ना मतलब ये गुरुदेव की शरण छोड़ी।
हाँ, मतलब एक बार, हाँ, मतलब AIIMS वालों ने कहा फिर वापस से समस्या हो गई, फिर आपको समझ में आ गया कि अब ये इनको कुछ समझ में आता नहीं है AIIMS वालों को।
वो दिन है, आज का दिन है। हम्म हाँ। हाँ, ये डॉक्टर, हाँ मतलब ये दवाई से ठीक तो नहीं होगी, ये चीज़ मुझे बिल्कुल क्लियर हो गई थी कि ये दवाई से ठीक नहीं होगी, क्योंकि जितना मुझे लेना था ले चुका था।
<laughs> दवाई से जी।
अब भारत में तो AIIMS ही है ना सबसे बड़ा सर, इससे आ, इससे ज़्यादा तो फिर है ना कोई संस्था है ही नहीं।
जी। हाँ, AIIMS के बाद कोई संस्था नहीं है, है ही नहीं।
और बाकी जितने भी हैं वो बता सकते हैं आपको रास्ता, लेकिन ठीक तो नहीं हो सकता इतना जल्दी।
अच्छा, फिर आपने रेगुलर ध्यान किया, फिर कितने समय में ये पूरी समस्या समाप्त हुई आपकी लगभग?
हाँ, फिर मैंने दो, उसके बाद में मतलब मेरा महीने डेढ़ महीने में फिर पूरा क्लियर हो गया था वो, क्योंकि मैंने ट्रीटमेंट बंद कर दिया था, क्योंकि मैं गोलियों से इतना परेशान हो गया था, मेरी चमड़ी है ना और मेरा शरीर काला पड़ गया था। और जो हिस्सा था ना जहाँ मैंने दवाइयाँ लगाई थी, आप ऐसे मान लो कि है ना राख होती है ना, मतलब जो एकदम काली नहीं होती लेकिन वो स्लेटी कलर की होती है, वो मेरी चमड़ी हो गई थी जहाँ जहाँ मैंने दवाई लगाई थी।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी। ओह। ओहो।
ये हाथ वगैरह और है ना एकदम टाइट हो गई थी, जैसे ये वाला पोर्शन रहता है ना अपने हथेली का, इतनी मतलब वो हार्ड हो गई थी सरफेस भी।
हम्म।
फिर धीरे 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 ध्यान करता रहा करता रहा और आज मुझे इस बात को शायद तीन से चार साल हो गए हैं।
चार साल हो गए।
हाँ ये मैं पूर्ण रूप से ठीक हूँ और वापस कभी शिकायत ये एलर्जी की शिकायत कभी नहीं हुई, कुछ मतलब वापस देखना ही नहीं पड़ा मुझे।
तो गुरुदेव की शरण में आके
अब मैं लोगों को देखता हूँ ना तो और वो फिक्स है उनका ट्रीटमेंट, चाहे वो दो टेबलेट और एक वो ट्यूब आती है जो हाँ वो लगाओ और चलते रहो, लगाओ।
वो लगाओ, ऑइंटमेंट लगाओ।
मेरे परिवार में ही है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, उनको शायद आज तेरह चौदह साल हो गए सर, अभी भी है ना उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन अभी भी वो ठीक नहीं हुए।
ओहो ओहो हो।
मतलब दूर के रिश्ते में है तो उनको मैं मतलब वही बात है ना कि कोई स्वीकार कर लेता है ध्यान को और वो गुरुदेव जब चाहता है तो अगर आप अपनी तरफ से कोशिश करोगे तो ज़रूर ठीक होगा, लेकिन अगर सिर्फ बातें करोगे कि भाई ध्यान करेंगे हाँ या कर रहे हैं, या फिर खुद को आप पागल बना रहे हो कि मैं कर रहा हूँ वो, ऐसा कुछ नहीं है ये, क्योंकि ये तो खुद के साथ डील है सर।
हाँ। हाँ तो बिल्कुल बिल्कुल।
आप हम्म
नहीं, मैं कई बार वीडियोस अभी डालते हैं गुरुदेव के, तो आपकी इस बात से मैं आपसे उत्तर चाहूँगा उसका। कई लोग उसमें वीडियो में नीचे कमेंट करते हैं कि हमने तो किया था और कुछ हमारा तो ठीक नहीं हुआ, ये तो सब लोग झूठ बोल रहे हैं, किसी का भी कोई ठीक नहीं हुआ, ये तो एक ने तो याद लेके ये तो पैसे दे करके इन्होंने इंटरव्यू लिए, पैसे दे करके बैठाया है। <laughs> तो क्या हमने आपको कुछ पैसे वैसे दिए हैं इसलिए आप कह रहे हैं, क्या मामला है?
ऐसे मैं मुझे सर मैं गांव का आदमी हूँ और गा हाँ मेरा मुकेश सिंह राठौड़ नाम है।
अच्छा, थोड़ा सा आपने बताइए आपका पूरा नाम क्या है, आप कहाँ से बिलोंग करते जी।
मैं छोटी खाटू के पास मेरा गांव है कोनियाड़ा, वहाँ से, हाँ नागौर डिस्ट्रिक्ट है जो अब डीडवाना कुचामन हो गया है।
अच्छा, नागौर जिले में। जी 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 जी।
<laughs> तो वहाँ से हूँ मैं और ग्रामीण से हूँ। और गांव के लोग हैं ना, मैं एक बात बोल सकता हूँ, वो लालची नहीं होते।
लालची नहीं होते। जी जी।
उनको है ना, मतलब उनका उनका ज़मीर इतना मजबूत है कि वो पैसे में तो नहीं बिक सकते। हाँ इमोशनली या भावनात्मक रूप से आप उनको मतलब कुछ भी करा लो, या फिर वो बोलते हैं कसम दे कि तुमको ये कसम है, भाई की कसम है <laughs> तो वो है ना वो कुछ भी कर देंगे।
बहुत बढ़िया। जी। <laughs> जी जी जी
लेकिन है ना गांव का आदमी है ना जल्दी से है ना पैसे पे तो नहीं आ सकता कि आ, मैं आके ऐसे बोल दूं।
जी।
देखो खुद कीजिए और देखिए, और झूठी बातें अगर है या नहीं है आप खुद करेंगे तभी मालूम होगा। भाई आरती कर रहे हैं तो डेली तो वो भी तो कर रहे हैं अपन, आप वो कर रहे हैं तो आप ध्यान भी कीजिए, एक बार ध्यान पे भरोसा करके देखिए, परिणाम तो देखो श्योर आपको मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा अगर आप करोगे तो।
सही बात। जी जी। और लगातार करेंगे, रेगुलर करेंगे तब मिलेगा।
हाँ
जैसा आपने बीच में छोड़ दिया तो।
हाँ हाँ छोड़ छोड़ने के <laughs> सर छोड़ने से कुछ नहीं मिलता।
जी, तो आप नाम जप भी खूब करते थे?
छोड़ने से मैं शुरुआत में जब नाम जप करता था ना, मैं स्पष्ट बता दूँ, मेरा ये ये जो है ना, ये पूरा मूवमेंट होता था बॉडी। तो ये मतलब आप आप हाँ हर हाँ आप है ना मतलब आपके बॉडी में है ना ऑटोमेटिक मूवमेंट होंगे और हंड्रेड परसेंट होंगे ये बात, लेकिन आपको ध्यान तो करना पड़ेगा उसके लिए।
अच्छा, जब आपने सीरियसली आराधना शुरू की तो मतलब हर समय नाम जप करो,
ऐसा नहीं है कि फॉर्मेलिटी रूप से छोड़ दो, भरोसा आप मत कीजिए गुरुदेव पे, भरोसा अपने आप दिलाएंगे वो, आप बस ध्यान कीजिए, आपका काम, क्योंकि अपने से तो वही हो सकता है ध्यान, भरोसा वो अपने आप कराएंगे।
ध्यान कीजिए। जी
और आपका जितना भी कार्य रुका हुआ है जो भी है, मैं सच बता रहा हूँ, मेरा माइंडसेट है ना पूरा चेंज हो गया। मैं पहले इतना नेगेटिव था हर चीज़ को लेके, आज है ना इतना है कि मतलब मुझे कुछ भी ऐसे कोई चीज़ है ना जल्दी से प्रभावित नहीं कर सकती, क्योंकि ये असीम शक्ति है।
जी जी जी
अब आप अपने पूर्वजों ने कहा है ये बात की है ना, तो बाहर क्या ढूंढ रहा है, वो है जो अंदर है तुम्हारे।
हाँ। है जो और गुरुदेव ही है जो अंदर वाला मार्ग जो है वो शुरू करता है वापस।
तो हाँ, तो अंदर तो आपके है, लेकिन उसको आप देखने का जरिया तो ये ध्यान ही दिला सकता है।
जी।
उसके अलावा तो मुझे नहीं लगता आपको कहीं मिल सकता है और कहीं, तो फिर मुझे भी बताइए, मैं भी करूँगा। लेकिन है ना, अगर आपको नहीं मिलता है तो फिर आप ध्यान कीजिए।
<laughs> तो फिर आप समर सदगुरुदेव श्री रामलाल जी सियाग और दादा गुरुदेव भगवान शिव Gangainath Ji, शिव अवतार हैं वो तो Gangainath Ji, वो तो ध्यान करने वालों को महसूस होता है कि गुरुदेव और दादा गुरुदेव दोनों अवतारी पुरुष हैं और संसार के कल्याण के लिए आज आए, आए हैं।
हाँ हाँ हाँ, दादा गुरुदेव Gangainath Ji का। हाँ बिल्कुल। हम्म।
बहुत अच्छा लगा मुकेश सिंह जी आज आपसे चर्चा की। कहीं कहीं तो मुझे थोड़ा सा आंखों में आंसू जैसे आने लग गए थे आपकी स्टोरी सुन करके।
मैं सर
एक युवा बच्चा जिसके पूरी ज़िंदगी सामने पड़ी है और ऐसी खतरनाक बीमारी उसको हो जाए, मेडिकल साइंस AIIMS ने जिसको बोल दिया और फिर भी ठीक ना हो रहा हो, और उस बच्चे को केवल गुरुदेव के श्री चरणों में शीश झुकाने से, भगवान श्री राधा कृष्ण का मंत्र जो गुरुदेव देते हैं, केवल उसका नाम जपने मात्र से और दो समय ध्यान करने मात्र से और प्रार्थना करने मात्र से, जो शरण में आया गुरुदेव के उसने जो है प्राप्त किया है। तो शरणागत होकर के करुण प्रार्थना की और वो भगवान कृष्ण की शक्ति है गुरुदेव साक्षात, तो उन्होंने ठीक कर दिया सर।
हम्म हाँ, मैं एक चीज़ यहाँ बोलना चाहूँगा कि है ना, जैसे बाबा वगैरह है या फिर है ना गुरुदेव हैं, अलग-अलग प्रकार के हैं, मतलब सब जैसे अलग-अलग सिद्धियाँ उन्होंने अर्जित की है।
जी जी जी
लेकिन मैं इन जैसे रामलाल जी सियाग गुरुदेव के बारे में है ना ये बात बोलना चाहूँगा कि यहाँ आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप जहाँ हो ना वहीं आपके साथ है।
हाँ,
सबसे मतलब बढ़िया चीज़ है ना ये, आपको कोई आप मतलब जैसे अंगुलियाँ उठाते हैं ना कि आपके बाबा भ्रष्ट हो सकते हैं या आपके गुरुदेव भ्रष्ट हो सकते हैं, यहाँ पे वो कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि आपको कहीं पे भी नहीं जाना।
हम्म, जाना नहीं।
मतलब लोगों का माइंडसेट इस अभी इस जनरेशन में ये हो चुका है कि ये गलत है वो गलत है, मतलब वो तार्किक रूप से है ना हर चीज़ को देखते हैं।
जी।
लेकिन इस चीज़ को आप करके देखिए, जो गुरुदेव आपको है ना घर बैठे या फिर आप कहीं पे भी हैं और वहाँ पे आपको ध्यान करवा सकते हैं, तो फिर आप एक बार करके तो देखिए, आपको कहीं पे भी नहीं जाना। आपको अगर कुछ कहीं जाना है तो आप गुरुदेव के है ना मंत्र पे जाइए और वो मंत्र सुनिए और फिर पंद्रह मिनट का यहाँ ध्यान लगाइए, आप कीजिए कोशिश, सब काम होगा आपका। रुका हुआ है, चाहे आपके जीवन के अंदर परेशानियाँ आ रही है, सच में बता रहा हूँ मैं, मुझे इतनी तकलीफ होती थी, हर जगह मैं है ना अपमानित होता था मैं।
अच्छा।
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं मैं बता नहीं सकता माइक पे, लेकिन थोड़ा सा ये है कि अगर आपको है ना वो बोलते हैं ना एक बैकबोन,
जी। हाँ, एक सपोर्ट।
हाँ बैकअप बोल दो कुछ भी, मतलब वो है ना अगर है ना कोई नहीं दे सकता गुरुदेव के अलावा।
चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
वो आप बस एक बार भरोसा कीजिए।
<laughs> ठीक है, तो मुकेश सिंह जी, दिल से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अ, मेरे केवल एक फ़ोन करने से आप इतनी दूर से आए, थोड़ी आपको तकलीफ भी हुई होगी, ठीक है, लेकिन गुरुदेव ने जो आपको दिया है उसके लिए तो आपको हज़ार बार भी जाना पड़े तो वो प्रभु ने जो दिया है वो बहुत ज़्यादा है।
नहीं सर तो हाँ।
तो आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, आप आए, आपने अपना पूरा अनुभव जो है शेयर किया। पता नहीं कितने लोगों का जिनको ऐसी कोई समस्या होगी, इससे आज प्रेरणा मिलेगी और हज़ारों लोगों का कल्याण होगा और हज़ारों लाखों लोग गुरुदेव के इस दर्शन से जुड़ करके खुद का कल्याण जो है वो करेंगे।
हम्म।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय।
जय गुरुदेव, जय गुरुदेव सर, जय गुरुदेव।